ठंडा ठंडा कैरी का Aam Panna. Aam Panna जो है गर्मी में जिसने नहीं पिया ना तो फिर आपने कुछ भी नहीं पिया। Aam Panna आपको लू से बचाता है, आपका पेट अच्छा रखता है, पेट को ठंडा रखता है और सबसे बड़ी बात सस्ते में बन जाता है। कोई मुश्किल नहीं है इसको बनाना। पूरी रेसिपी देखिएगा और ठंडा ठंडा जो Aam Panna है ना उसका मज़ा लीजिएगा पूरे परिवार के साथ। और वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब एंड फॉलो भी करिएगा। तो शुरू करें।
Aam Panna बनाने के लिए हम लेंगे कुकर और कुकर में डालेंगे कच्ची आम भी, जिसको कि आप कच्चा आम अचार के लिए लेते हैं। इस तरीके से ये आम को हम कुकर में डालेंगे और साथ में ही इसमें मैंने तीन हरी मिर्ची डाली है, आप चाहें तो दो भी डाल लीजिए। थोड़ा सा अदरक डाला है और थोड़ा सा नमक। ये सब चीज़ें डालकर हम कुकर को बंद कर देंगे और सीटी दिलवा लेंगे। कुकर में दो सीटी आने के बाद मैंने गैस बंद कर दी थी और स्टीम अच्छी तरीके से हम इसको पूरा निकाल लेंगे, स्टीम नहीं रहनी चाहिए। और अब हम कुकर को खोल कर देखते हैं और आप देखेंगे जब हम खोलेंगे ना कुकर तो जो आम का कलर है एकदम चेंज हो जाएगा। पहले एकदम ग्रीन थे और अब कलर देखिए कैसा हो गया है। तो इसको थोड़ी सी देर और मैं ढककर ऐसे ही रख देती हूँ, पानी गर्म है जिसमें आम और सॉफ्ट हो जाएंगे। दोबारा बंद कर कर मैंने क्या किया था, इसको एक सीटी मैंने और दिलवा दी थी ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और एक सीटी दिलवाने के बाद पूरे दम पर इसको पकने दिया और ये देखिए कितना मुलायम हमारा जो आम है तैयार हो गया है। और इसी तरीके से मिर्ची और अदरक जो है अच्छे से वो भी पक चुके हैं। तो एक सीटी मैंने और दिलवाई, यानी दो पहले और एक बाद में तीन सीटी मैंने इसको दिलवाई। तो अब हम क्या करते हैं, इसको ठंडा करने के लिए इस कुकर में से निकाल कर हम इसको एक दूसरे स्टील के बाउल में या कोई परात हो किसी में भी आप ठंडा करने के लिए डाल दीजिए, क्योंकि कुकर बहुत गर्म है और इसको ठंडा होने में टाइम लग जाएगा। तो इसमें डालेंगे तो जल्दी ठंडा हो जाएगा। तो अभी हम इसको इस तरीके से इसमें डालकर पाँच से सात मिनट छोड़ देते हैं। अब अच्छे से जो हमारी कैरी है ठंडी हो चुकी है और ये देखिए आसानी से सारे छिलके अलग हो रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, इन सब छिलकों को अलग कर देंगे। तो ये देखिए छिलके उतार कर अच्छे से गूदा निकाल लिया है, गुठलियों से भी गूदा उतार लिया है। और ये देखिए हमारा सारा बढ़िया सा एकदम मुलायम सा गूदा बनकर एकदम तैयार है। अब हम इसको कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे और फिर हम करेंगे आगे का प्रोसेस। इसमें देखिए हरी मिर्ची और अदरक दोनों चीज़ें हैं।
अब आम का रस एकदम ठंडा हो गया है और अब मैं इसको डाल दूंगी एक मिक्सी जार में। तो मिक्सी के जार में इसको डालेंगे। ये देखिए अदरक, हरी मिर्ची सब कुछ मैंने बीच में डाल दिया है और अब अच्छे से हमने इसको डाल दिया है। अब क्या करेंगे, इसमें डालेंगे कुछ मसाले, जिसमें सबसे पहले मैं डालूंगी काला नमक। सफ़ेद नमक मत डालिएगा क्योंकि हमने शुरू में ही डाल दिया था। और ये है काली मिर्ची और रोस्टेड जीरा, दोनों को भूनकर मैंने दरदरा पीस लिया था। थोड़ी सी लाल मिर्ची वन फोर्थ टी स्पून और इसमें डालेंगे हम चीनी। तो शक्कर डालिए, बूरा डालिए, चीनी डालिए, जो आपको अच्छा लगता है वो डाल लीजिए। मैंने अपना मीठा जो हम जिस हिसाब से पीते हैं उस हिसाब से डाला है। आप लोग अगर ज़्यादा पीते हैं तो इसमें तीन से चार चम्मच और डाल लीजिए। अब हम इसको अच्छे से तीन से चार बार इसको घुमाएंगे और पीस लेंगे। बहुत ही बढ़िया सा स्मूथ है एकदम, देखिए कितना बढ़िया सा हमारा जो है आम पन्ना बनकर ठंडा ठंडा तैयार हो गया है। और मैंने एक बाउल में खूब सारी बर्फ़ डाली थी, उसमें वो सारा डाला और साथ में और भी मैंने दो से तीन गिलास पानी डाला क्योंकि वो बहुत गाढ़ा घोल था। और ये आम पन्ना जो है थोड़ा सा पतला ही अच्छा लगता है, ये अभी भी गाढ़ा है, आप चाहें तो इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी डाल सकते हैं।